Congress के दिवंगत नेता Ahmed Patel के कहने पर गुजरात सरकार के खिलाफ साजिश रचने के आरोप के बाद गुजरात की SIT ने teesta setalvad के खिलाफ नए आरोप लगाए हैं। SIT की तरफ से दाखिल एफिडेविट में कहा गया है कि teesta setalvad ने गुजरात दंगे के पीड़ित कुतुबुद्दीन अंसारी का इस्तेमाल किया। यही नहीं, सीतलवाड़ ने गुजरात के पूर्व गृह मंत्री दिवंगत हरेन पांड्या के पिता विठ्ठलभाई पांड्या का भी इस्तेमाल करने की कोशिश की। कुतुबुद्दीन अंसारी गुजरात दंगों में मुस्लिम समुदाय के लोगों के खिलाफ हिंसा का प्रतीक बन गए थे। उनकी एक तस्वीर खूब वायरल हुई थी। इस तस्वीर में अंसारी हाथ जोड़े हुए नजर आ रहे हैं। उनकी आंखों में पीड़ा और आंसू हैं। अंसारी की शर्ट पर खून के निशान हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक SIT ने आरोप लगाया है कि तीस्ता ने कुतुबुद्दीन अंसारी का इस्तेमाल राजनीतिक हितों को साधने के लिए किया। SIT ने 15 जुलाई को दाखिल किए गए एफिडेविट में ये आरोप एक गवाह के बयान के आधार पर लगाया है। एफिडेविट के मुताबिक गवाह ने बताया कि रईस खान पठान ने कुतुबुद्दीन अंसारी से संपर्क किया था। पठान उस समय teesta setalvad के NGO citizen for justice and peace से जुड़े हुए थे। एफिडेविट में गवाह के हवाले से आरोप लगाया गया कि तीस्ता के कहने पर कुतुबुद्दीन अंसारी और उनके परिवार को पहले मुंबई और फिर कोलकाता ले जाया गया। फिर कई मौकों पर मीडिया चैनल्स के सामने उन्हें पेश किया गया। teesta setalvad के ऊपर गुजरात दंगों की जांच को प्रभावित करने के आरोप लगे हैं। आरोप है कि सीतलवाड़ ने नकली सबूतों और गवाहों के जरिए निर्दोष लोगों को फंसाने की कोशिश की। इन आरोपों की जांच एक SIT कर रही है। इस जांच के तहत ही SIT ने एफिडेविट दाखिल किया है। इस मामले में सीतलवाड़ को 25 जून को गिरफ्तार किया गया था। teesta setalvad के सहयोगी रहे रईस खान पठान ने भी उनके ऊपर गवाहों को अपने मनमाफिक बयान दिलाने के आरोप लगाए हैं। इधर SIT की तरफ से दाखिल एफिडेविट में कहा गया है कि सीतलवाड़ ने अंसारी की तस्वीरों का इस्तेमाल न केवल भारी भरकम फंड इकट्ठा करने में किया, बल्कि गुजरात की छवि भी खराब करने की कोशिश की। आगे कहा गया है कि जब अंसारी को पता चला कि उनकी तस्वीरों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो गुजरात वापस लौट आए। आरोप है कि गुजरात लौटने के बाद teesta setalvad ने अंसारी को धमकाया। इस बीच अंसारी ने मीडिया चैनल्स से उनकी तस्वीर इस्तेमाल न करने की अपील की। साथ ही साथ इस संबंध में अहमदाबाद पुलिस को एप्लीकेशन भी दी। SIT के एफिडेविट में एक और गवाह के आधार पर आरोप लगाया गया है कि teesta setalvad ने हरेन के पिता विट्ठलभाई का इस्तेमाल करने की कोशिश की। कहा गया, जब teesta setalvad को इस बारे में पता चला कि हरेन पांड्या के पिता विठ्ठलभाई पांड्या ने अपने बेटे की हत्या के लिए गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री को जिम्मेदार बताया है, तो teesta setalvad ने विठ्ठलभाई पटेल से संपर्क करने और उन्हें अपने एनजीओ में शामिल करने की कोशिश की। कहा गया, जब teesta setalvad को इस बारे में पता चला कि हरेन के पिता विट्ठल भाई ने अपने बेटे की हत्या के लिए गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री को जिम्मेदार बताया है, तो teesta setalvad ने विट्ठल भाई से संपर्क करने और उन्हें अपने एनजीओ में शामिल करने की कोशिश की। SIT ने अपने एफिडेविट में कहा है कि विट्ठल भाई को teesta setalvad से मिलने के लिए मुंबई ले जाया गया, जहां पहले से ही एक शिकायत तैयार रखी गई थी। एफिडेविट के मुताबिक vitthalbhai pandya से इस शिकायत पर हस्ताक्षर करने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। पांड्या ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उस शिकायत में बहुत से निर्दोष लोगों के नाम मौजूद थे। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।